नमस्कार, मैं हूं राखी सिंघल और आप देख रहे हैं asianetnews Hindi. स्वागत है आप सभी का दास्तान दिल्ली, दिल से निकलेगा रोज एक नया किस्सा। और बात करेंगे आज हम मुगलों की दिल्ली के बारे में। दिल्ली के बारे में कहा यह जाता है कि जो वहाँ का रहन सहन है, खान पान है, जो विरासत है, जो संस्कृति है, वो मुगलों की देन है। तो आइए जानते हैं दिल्ली पर मुगलों के इतिहास के बारे में। मुगल काल के अगले शासक थे जहांगीर। वही जहांगीर जिनकी प्रेम कहानी सलीम और अनारकली आज भी लोगों की जुबान पर प्रचलित रहती है। जहांगीर के काल में चित्रकला बहुत फेमस हुई। एक से एक बड़े चित्रकार उनके दरबार में उपस्थित रहते थे। जहांगीर को न्याय के लिए भी जाना जाता है।
जहांगीर का जन्म आगरा के पास फतेहपुर सीकरी में हुआ था। अकबर की मृत्यु के बाद जहांगीर के सबसे बड़े बेटे खुसरो ने 1606 ईस्वी में अपने पिता के विरुद्ध विद्रोह कर दिया। खुसरो और जहांगीर की सेना के बीच युद्ध जालंधर के पास हुआ और खुसरो को जेल में डाल दिया गया। जहांगीर ने अपने बेटे को सजा देने के लिए उसे मरवाया नहीं, बल्कि उसकी आंखें फुड़वा दी। जहांगीर ने कई विवाह किए थे। अपने पिता की तरह जहांगीर भी हर धर्म को मानने वाला था। उसे हिंदू धर्म में बेहद रुचि थी। जहांगीर की बेगम नूरजहां बहुत ही बुद्धिमान थी और राजकाज में उसके कामों में हस्तक्षेप करती थी। जहांगीर की सबसे बड़ी उपलब्धि जहांगीर और राणा अमर सिंह के बीच लगभग 18 युद्ध लड़ने के पश्चात की गई संधि थी। ये युद्ध 1605 से 1615 के बीच लड़े गए। इतना ही नहीं, 1620 ईस्वी में जहांगीर ने कांगड़ा के दुर्ग को भी जीता था। 7 नवंबर 1627 ईस्वी को कश्मीर से लाहौर वापस जाते समय भीमवार नामक स्थान पर जहांगीर की मृत्यु हो गई। जहांगीर के शव को लाहौर के शाहदरा में बहने वाली रावी नदी के तट पर दफनाया गया।
जहांगीर के काल में ही कई यूरोपीय यात्री भारत आए और उन्होंने भारत के साथ व्यापार करना भी शुरू कर दिया था। ये कहना भी अतिशयोक्ति नहीं होगा कि यही वो समय था जब भारत में ब्रिटिश साम्राज्य की सुगबुगाहट शुरू हो गई थी। जहांगीर के बाद उनका बेटा खुर्रम शहंशाह बना और आगे चलकर शाहजहां के नाम से प्रख्यात हुआ, जिसने आगरा में taj mahal का निर्माण करवाया था।
शाहजहां के काल की अकबर के काल से ही तुलना की जाती है। कहा जाता है कि शाहजहां को खुर्रम नाम अकबर ने ही दिया था, जिसका मतलब होता है खुशी। जिंदगी भर अनपढ़ रह जाने वाले अकबर ने खुर्रम की तालीम और इल्म में कोई कोर कसर नहीं रखी, साथ ही जंग लड़ने के सबक भी सिखाए। अकबर का 15 साल के खुर्रम के लिए इतना लगाव बढ़ गया कि उसे जंगों पर ले जाना शुरू कर दिया गया। 36 साल की उम्र में शाहजहां बादशाह बना। शाहजहां ने इतनी लड़ाइयाँ लड़ी कि हर तरफ उसी की फतेह का परचम था। शाहजहां ने दीवाने आम और दीवाने खास में दरबारियों से मशवरा लेना और लोगों की फरियाद सुनना शुरू कर दिया था। इसी वजह से शाहजहां का काल स्वर्णिम काल कहा जाता है। शाहजहां ने अपनी पत्नी मुमताज की याद में taj mahal का निर्माण करवाया था, जो आगरा में स्थित है। सन 1639 में उन्होंने अपनी राजधानी को आगरा से दिल्ली स्थानांतरित कर लिया और इस नई राजधानी को शाहजहांबाद नाम दिया गया। शानदार लाल किला, दिल्ली का मशहूर बाजार चांदनी चौक और चावड़ी बाजार शाहजहां की ही then है। शाहजहां के चार बेटे थे, दारा शिकोह, शाह शुजा, औरंगजेब और मुराद बख्श। दारा शिकोह बहुत ही बुद्धिमान और हर धर्म को मानने वाला था। शाहजहां दारा को ही अपना उत्तराधिकारी बनाना चाहते थे, लेकिन 1657 ईस्वी में शाहजहां के चारों बेटों में सिंहासन के लिए विद्रोह शुरू हो गया और 18 जून 1658 में औरंगजेब ने शाहजहां को बंदी बना लिया। 25 अप्रैल 1658 ईस्वी में दारा और औरंगजेब के बीच धर्मट का युद्ध हुआ। इस युद्ध में दारा शिकोह हार गया। युद्ध में हारने के बाद 1659 ईस्वी में दारा शिकोह की हत्या कर दी गई। शाहजहां को आगरे के लाल किले में कैद रखा गया। 8 साल तक शाहजहां इस किले में कैद रहे। 1666 ईस्वी में 74 साल की उम्र में शाहजहां की मृत्यु हो गई।
शाहजहां के बाद औरंगजेब गद्दी पर बैठा। औरंगजेब ने अपने साम्राज्य को इतना फैलाया कि लगभग पूरा उपमहाद्वीप उसने अपने साम्राज्य का हिस्सा बना लिया। 49 वर्षों तक उसने 15 करोड़ लोगों पर अपनी सत्ता बनाए रखी।
कहा जाता है कि औरंगजेब एक क्रूर और अत्याचारी mughal शासक था, साथ ही कट्टर मुस्लिम भी था। वो भारत को मुस्लिम देश बनाना चाहता था, लेकिन कभी कामयाब नहीं हो पाया। उसने हिंदुओं के कई मंदिरों को तुड़वाया और मस्जिदों का निर्माण करवा दिया। अपने भाई और पिता पर उसने जुल्म ढाए, इसलिए प्रजा भी उससे खुश नहीं थी। अकबर ने हिंदुओं पर से जो जजिया कर हटाया था, औरंगजेब ने उसे दोबारा बढ़ाकर शुरू कर दिया। औरंगजेब की हुकूमत करने का ये तरीका ही mughal साम्राज्य के पतन का कारण बना। प्रजा पर बढ़ते अत्याचार की वजह से छत्रपति शिवाजी जैसे बड़े हिंदू शासक उसके दुश्मन बन गए। वहीं 1686 ईस्वी में अंग्रेजों की ईस्ट इंडिया कंपनी ने भी भारत में अपना अधिकार जमाने के मकसद से औरंगजेब पर हमला किया था। लगातार हुए विद्रोह से औरंगजेब की शक्ति कम हो गई और छत्रपति शिवाजी जैसे योद्धा को हराना औरंगजेब के लिए मुश्किल हो गया। इस दौरान मराठा शासक ने हिंदुस्तान में मराठा साम्राज्य की नींव रखी। करीब 49 साल के लंबे समय तक शासन करने के बाद औरंगजेब की मृत्यु हो गई। 1707 ईस्वी में औरंगजेब ने अपने प्राण त्याग दिए थे। औरंगजेब की मृत्यु के बाद ही mughal साम्राज्य का पतन हो गया।
तो ये था मुगलों की दिल्ली का इतिहास। जो इमारत आज आप दिल्ली में देखते हैं वो मध्यकालीन भारत की यानी कि मुगलों की ही then है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि दिल्ली को राजगद्दी विरासत में मिली है और आज भी वो इस विरासत को संभाले हुए है। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। साथ ही हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, हमारे बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि हर अपडेट आप तक पहुंचती रहे। दास्तान दिल्ली दिल से निकलेगा हर रोज एक नए किस्से में। फिर होगी आपसे मुलाकात और आपको रूबरू करवाएंगे दिल्ली के एक और नए किस्से से। तब तक के लिए दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए asianetnews hindi. नमस्कार।